इस सरकर को सुन रहे थे आप उन्होंने बताया कि घटना बेहदी दुखद है दुरभागे पूर्ण है कार्रवाई की जाएगी आगे बढ़ेंगे दुनिया भर में तीसरे खाड़ी युद्ध का खत्रा मंडराने लगा ऐसा इसलिए क्योंकि अमेरिका ने अपना 30% वार्श क्या अमेरिका ने तीसरे खाड़ी युद्ध की तयारी कर ली है अमेरिका ने अपनी 30% नौ से न इजरेल को बचाने के लिए उतार दी है या अमेरिका ने अपनी एक तिहाई में भी इरान को मिटाने के लिए तैनाथ कर दी है युएस के रेडार पर सिर्फ एरान नहीं लेबनान भी है सीरिया भी है यमन भी है और खासा भी है बाइडन के विद्भन्सकों ने इस्रेयल के दुश्मनों को घेर लिया है ये इस्रेल के दुश्मनों के लिए वाकई बहुत बुरी खबर है 30% नौसेना तैनात करने का मतलब है कि दुनिया के तीन समंदरों पर इस वक्त बाइडन का कबजा हो चुका है US नेवी के इस डेप्लॉयमेंट से इस्रेल के दुश्मनों के पसीने छूट गए हैं कहां तो इरान इस्रेल पर हमले की धमकी दे रहा था और कहां आप खुद की सुरक्षा करनी तक मुश्किल हो गई है सिर्फ इरान ही नहीं इस तैनाती से लेपनान भी सहमा हुआ है यमन भी घबरा गया है और घाजा तो इस्रेल की लिस्ट में सब से उपर है इसलिए एक बार फिर सबान क्या अमेरिका ने तीसरे खाड़ी युद्ध की तयारी कर ली है अमेरिका ने पहला खाड़ी युद्ध 1990 में लड़ा तब अमेरिका के राश्वपती थे जॉर्ज डबलो गोश सीनियर और निशाने पर थे एराक के राश्वपती सदाम होसै दूसरा खाड़ी युद्ध 2003 में हुआ तब अमेरिका के राश्वपती थे जॉर्ज डबलो गोश जूनियर और इस बार भी अमेरिका के दुश्मन थे एराक के राश्वपती सदाम होसै दो हजार चौबीस में तीसरे खाड़ी युद्ध की घंटी बज रही है इस बार राश्वपती जोवाइडन च्या इरान को मिटाने की तरफ बढ़ चुके हैं अमेरिका ने अपने पूरे जंगी बेड़े का एक तिहाई हिस्सा इसरेल की सुरक्षा के लिए तैनाद कर दिया है इसमें ऐसे जहाज हैं जो परमाणू हत्यारों से लैस हैं इसमें केरियर भी हैं इसमें परमाणू पंडुबियां भी हैं अमेरिका का केरियर बैटल ग्रोप यूएसस अब्राहम लिंकन की लीडर्शिप में भूमा दिसागर को कवर खरेगा परमाणू पंडुबिया यूएस जॉर्जिया भूमा दिसागर में लेबनान के पास तैनाथ हो चुकी है ओमान की खाड़ी में यूएसस तियोडोर रुज्वेल्ट केरियर अलर्ट पर है यानि यहां से इरान को खतरे में डाल सकता है इसके अलावा अमेरिका के डिस्ट्रॉयर यूएसेस जॉन एस मैकन और यूएसेस डैनियल इनोयू भी ओमान की खाड़ी में तैनात किये जा चुके हैं लाल सागर में भी अमेरिका के वार्शिप तैनात हैं यहां से हूथी की मिसाइलों और इस्रेयल के तरफ लाँच होने वाले ड्रोन को ट्रैक कर रहे हैं अमेरिका इसलिए इसरेयल के लिए बेचैन हो उठा है क्योंकि वो इरान और उसके साथ ही मिलीशिया को बहुत अच्छी तरह से जानता है अमेरिका को पता है कि इसरेल अपनी रक्षा खुद में कर पाएगा यही वज़े है कि अमेरिका इस सिलाखे में अपनी ताकत को तेजी से बढ़ा रहा है पेंटागन के मुताबिक रक्षा मंत्री लॉड ओस्टिन ने इस्रेल के रक्षा मंत्री योवाव गैलन्ट से बात की साथ ही उने भरोसा दिलाया कि अमेरिका इस्रेल के बचाओं में हर वो जरूरी कदम उठाएगा जो उठाने चाहिए इस वक्त युद्ध का ट्रिगर इरान के हाथ से निकल कर अमेरिका के पास पहुँच गया है अमेरिका ने अब तक जो आक्षन लिया है उससे साफ है कि वो इस्रेल को बचाने के लिए तीसरा खाड़ी युद्ध छेड़ने से भी पीछे नहीं हटेगा अगले 24 घंटे में बाइडन को ये फैसला करना होगा कि अगर इरान इस्रेल पर हमला करता है तो उनके टार्गेट पर तेहरान के अलाबा कौन कौन से शेहर होंगे और क्या ये युद्ध सिर्फ खाड़ी तक सीमित रहेगा या फिर दुनिया कल्फ वार के साथ वर्ल्ड वार भी देखेगे तेल अवीव में बंध धमाके की जिम्मेदारी हमास के लेने के बाद इसराइल की सडकों को च्छावनी में तबदील कर दिया गया अब पूरे ही इसराइल में इस वक्त टेरर अलर्ड जारी किया गया इसके चलते गाजा की तस्वीरों के बीच इसराइल में धमाकों की ख़वर ने अमेरिका को भी चौका दिया कहां तो यहां तक जा रहा है कि इसराइल ने हमास के 27 एजिंट घुश चुके हैं इसराइल की राजधानी देल अवीब में फटा पंग टार्गेट पर थे इसराइल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याओं रक्षा मंत्री योग गैलन्ट को उड़ाने की थी तैयारी बम किस के लिए था? मौत का पैगांग जिन के घर शीशे के बने होते हैं वो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं मारते इसराइल की राजधानी तेल अवीब में फटे पंग कि कहनी नेतन्याओं को यही लाओड एंड क्लियर मैसेज दे रही है अवीब में प्लांट करने की कोशिश में था? जिसमें उसी शक्स की मौत हो गई जो बम को ले जा रहा था सवाल यह है कि ये बम किसकी जान लेने के लिए ले जाया जा रहा था? बम का टार्केट कौन था? क्या ये बम हमास प्लांट करने की कोशिश में था? या इसरेल के भीतर ही बैठा कोई दुश्मन बम प्लांट करने की फिराप में था? इसकी डीटेल अभी तक तेल अवीब की पुलिस जोटाने में जोटी है लेकिन ये बहुत गौर करने वाली बात है कि ये पहली बार नहीं हुआ है जब तेल अवीब में इस तरह की कोई घटना होई है घाजा में खोन खराबे की बीच ऐसा कई बार हुआ जब तेल अवीब भी दैला कभी लेपनान के हिजबुला के रॉकेट से कभी चाको बाजी से ये कभी मिसाइल अटैक के पहले किसारण से इसरेल वार मोट में है लेकिन खुद इसरेल के खिलाब हमले नहीं रुक रहे इस बीच इसरेल ने घाजा में ताजा हमले किया है इन हमलों में 29 फिलिस्तीनियों की मौत हो गई है घाजा पर ताजा अटैक उस वक्त हुआ है जब अमेरिका के विरेश्ट मंत्री एंटिनी बलेंकन इसरेल में थे शांती प्रस्ताओं पर बाच्चीत के लिए इसरेल बाच्चीत के लिए कितना तकपर है कितना उत्सुक है घाजा पर हुए हमले उसकी बान की है घाजा के स्वास्त अधिकारियों के मताबिक सेंट्रल सिटी दीर अल बला में एक घर पर इसरेली हवाई हमले में बच्चे और उनकी मां की मौत होगे मरने वालों में एक ही परिवार के आट लोग शामिल है हमले में एक महिला और उसके छे बच्चों की मौत होई है इसरेली सीना ने कहा कि उसने दक्षिव शहर खान जौनस से इसरेल पर हम्दा करने के लिए इस्तेमाल किये गए रॉकेट लॉंचरों को नश्ट कर दिया जो हाल को हम्दों में दीब्र लडाई की छेगर